दोस्तों नमस्कार, हम लोग आज बात करने जा रहे हैं BIHAR SPECIAL 17th BPSC के लिए। तो सबसे पहले हम लोग इसके सोर्स को जानेंगे कि कौन से सोर्स से आपके bpsc में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 70th BPSC में कौन से सोर्स से और कहां-कहां से किस तरह के प्रश्न आएंगे। तो इसको जानने के लिए हम सिक्सटी नाइन्थ के जो क्वेश्चन आए हुए हैं सबसे पहले हम उसको देखेंगे और फिर टॉपिक बताएंगे कि किन किन टॉपिकों से और कहां-कहां से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। क्योंकि सिक्सटी नाइन तो बदला हुआ पैटर्न है, तो सिक्सटी नाइन्थ के बिहाफ पे जो क्वेश्चन आया हुआ होगा उसके बिहाफ पे तो आप डिसाइड कर ही लेंगे कि आपको कहां से पढ़ना होगा। अब ये अंतिम समय है आपके bpsc का और, अ, 70th BPSC का, और इतनी ह्यूज वैकेंसी भी है। तो स्मार्ट स्ट्रेटजी आपकी क्या होनी चाहिए, किस तरीके से पढ़ना चाहिए, किन किन टॉपिकों को पढ़ना चाहिए, bpsc कहां कहां से प्रश्न पूछ रहा है, इन सबको, इन सब पे हम लोग बात करेंगे। मात्र 10 मिनट के अंदर हम लोग जानेंगे कि कहां कहां से प्रश्न आ रहे हैं और किस तरीके से आपको पढ़ने चाहिए। इसके लिए मैंने सिक्सटी नाइन के सारे क्वेश्चंस और उनके टॉपिक इन सबको बताया है। लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि ये सोर्स कहां से है और कैसे आपको पढ़कर, अ, किन किन सोर्सों से पढ़कर और मिनिमम टाइम में यानी कम समय में आने वाले 20 से 25 क्वेश्चन को आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, जो 20 से 25 आपके एग्जाम के लिए बहुत ही जरूरी होंगे। तो आइए समय को ना जाया करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा कि सिक्सटी नाइन bpsc के क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे कि 70th BPSC में हमें क्या करना चाहिए फॉर the BIHAR SPECIAL, ठीक है। तो सिक्सटी नाइन के हम लोग क्वेश्चनों को देखते हैं। मैंने लगभग सिक्सटी नाइन के मेन मेन क्वेश्चंस के टॉपिक को सजाया है और उससे हम आपसे आपको बताएंगे कि कहां से प्रश्न आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन प्यारे भाई देखो, ये सिक्सटी नाइन का पूछा हुआ क्वेश्चन है, इस, है ना, सिक्सटी नाइन का पूछा हुआ क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखना इस प्रश्न को। प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान कौन सा शहर प्राचीन मगध स-, अ, साम्राज्य की राजधानी के रूप में कार्य करता है? यानी राजगीर, है ना, राजगीर, राजगृह या राजगीर, आज के डेट में राजगीर। तो सवाल ये आता है कि ये सिक्सटी नाइन्थ में पूछा हुआ था, कहां से, सोर्स क्या है इसका? तो सबको पता है प्राचीन इतिहास बिहार का क्वेश्चन पूछा हुआ है, और प्राचीन इतिहास में कहां से, तो मगध साम्राज्य से, यानी it is a important point. मैंने इसको कलेक्ट किया है लास्ट में कि कहां कहां से कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सारे प्रश्नों को देखकर और फिर हम लोग तय करेंगे कि मेजर पॉइंट कौन से हैं, मेजर टॉपिक कौन से हैं, जिनको पढ़कर कम समय में हम 20 से 25 क्वेश्चन का लीड ले सकते हैं बड़े आसानी से। दूसरा प्रश्न देखते हैं, कब बिहार पहली बार ब्रिटिश शासित, अ, भारत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ? सबको पता है कि 1936 में बिहार बंगाल अलग हुआ था। सॉरी, 1936 किसने दे दिया है भाई? 1911, है ना, 1911-12। ब्रिटिश, ब्रिटिश से तो बंगाल, बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार को कब? 1911 में। 1936 में कहां से अलग किया गया प्यारे भाई? सबको पता है उड़ीसा से अलग किया गया था। कहां से? उड़ीसा से अलग किया गया था, आपको पता ही है। उसके बाद 2000 में कहां से प्यारे दोस्त? 2000 में कहां से किया गया? तो झारखंड से किया गया। तो ध्यान रख लेना, ये हो सकता है कि प्रश्न अभी इस बार, अ, उससे पूछा है, बंगाल और बिहार को पूछा है, अगली बार उड़ीसा से पूछ दे, अगले बार झारखंड से पूछ दे या डेट पूछ दे, तो हम क्या करेंगे, बिहार में तीनों जगह जो 1936 या 1936 के बाद 1956 में एक पुरुलिया जिला भी बदला था, तो उस पुरुलिया जिला को और उसके साथ साथ 2000 में झारखंड को डेट के साथ पूरा डिटेल्स को याद कर लेंगे, आपका काम हो जाएगा। सोर्स था आधुनिक बिहार का इतिहास और बिहार एक अलग प्रांत में एक टॉपिक है, <clears throat> उससे पूछा हुआ प्रश्न है। आगे अगला देखते हैं, राष्ट्रीय उद्यान के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया। प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, है ना, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य, यानी वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान से एक प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो इसको आप क्या करेंगे, बिहार के जितने राष्ट्रीय उद्यान है उसको लाइन से पढ़ लेंगे। हालांकि हम लोग प्रश्न को देख लेंगे। इसमें क्या है, चार ऑप्शन है, इन चारों में से वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, पश्चिम चंपारण में। भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य ये भी बिहार में है, और दूधवा राष्ट्रीय उद्यान, इसमें से छांटना है कि कौन सा बिहार में है। तो प्यारे भाई ये ध्यान रखिएगा, ये तो यूपी में है और ये बीकानेर में है, यानी राजस्थान में है, तो इन दोनों को हटा देंगे और बचा कौन, एक और चार, यानी एक और चार उत्तर हो जाएगा ए। लेकिन तब आप इस क्वेश्चन को डील कर पाएंगे जब बिहार में सभी राष्ट्रीय उद्यानों को आप जान रहे होंगे, अन्यथा आपसे मामला फंसेगा। तो ये भी एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बिहार का राष्ट्रीय उद्यान। आगे देखते हैं अगले टॉपिक को, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। गंडक नदी का दूसरा नाम क्या है? सबको पता है गंडक नदी का दूसरा नाम क्या है, नारायणी। यानी नदियों से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप एक बार नदियों को बड़ा गौर से क्या करेंगे, रिवाइज कर लेंगे या पढ़ लेंगे। अन्यथा आप लोग यदि कमेंट करेंगे तो मैं जितनी मेन मेन टॉपिक है उन सब पे, जितने टॉपिक मैंने आज काउंट किया है, आज लिस्ट किया है, इन सब पे एक एक क्लास डेढ़ डेढ़ घंटे का बनाकर आपको यूट्यूब पे दे दूंगा। चलिए आइए, बिहार की नदियां सोर्स है, आपको पता ही है। अगला, बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में सोना पाया जाता है? ये सोना से यानी खनिज से क्वेश्चन पूछा है और हमेशा बिहार के खनिज से प्रश्न पूछे जाते हैं। बिहार के मैप पे आप लोग खनिजों को याद कर लीजिएगा। सीसा कहाँ मिलता है, बांका में मिलता है, पायराइट कहाँ मिलता है, रोहतास में मिलता है। तमाम जिलों की तमाम खनिजों को आप याद कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। चार ऑप्शन था, मुंगेर, सारण, सिवान और जमुई। इसमें से जमुई बड़ा हाईलाइटेड था और न्यूज़पेपर में भी बना हुआ था लगातार इस बिहार के सोने की बात, इसलिए यह प्रश्न को पूछ लिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, त्रिवेणी नहर का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? त्रिवेणी नहर यानी नहरों से, नदियां और नहरों से प्रश्न ज्यादा पूछा जा रहा है, ध्यान रखिए। नदियों से एक और प्रश्न था, दूसरा नदियां और नहरों से प्रश्न है, तो ध्यान रखिएगा ये गंडक नदी पर लगभग उन्नीस सौ उनासी में बनाया गया था, ध्यान रखिएगा, बहुत ही मशहूर है त्रिवेणी नहर, गंडक नदी पर बना हुआ था। अगला आगे देखते हैं, ये गंगेटिक डेल्फिन यानी गंगाटिक डेल्फिन से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। अगला, ये 69 bpsc के पूछे हुए प्रश्नों का मैं बात कर रहा हूं, गौर फरमाइएगा। 69 bpsc ने जहां जहां से प्रश्न पूछा है वहां वहां से हम लोग बात कर रहे हैं। तो 69 bpsc गंगा नदी के बारे में, डॉल्फिन के बारे में चार ऑप्शन दिया हुआ है, चारों के बारे में पूछा है कि गंगा नदी के डॉल्फिन को आईयूसीएन की रेड लिस्ट के तहत लुप्त प्राय जीव के रूप में वर्गीकृत किया गया है। जी बिल्कुल ये बात सही है। 2010 में हमने इसको आयु आयुसीएन ने इसको क्या किया है, लुप्त किया था और हमारे 2010 में मान तत्कालीन सरकार ने, केंद्रीय सरकार ने ये डिसीजन किया था कि इसको लुप्त के साथ साथ हम इसको रिजर्व में, टाइगर रिजर्व की तरह इस डॉल्फिन को रिजर्व में रखते हैं, रिजर्व स्पीसीज में रखते हैं और इसको उत्थान के लिए, इसको आगे बढ़ाने के लिए काम करते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, इससे भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इनमें क्रिस्टलीय नेत्र लेंस नहीं होता है, बिल्कुल सही बात है। यही इकोहोलेशन का उपयोग कर आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल सही है। ये अनुनाद से, साउंड से, इकोहोलेशन से आगे बढ़ते हैं। इसे भारत के राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में मान्यता दी गई है, बिल्कुल ठीक बात है। यानी एक दो तीन चार ये उपयुक्त में से सभी उत्तर हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। यार प्यारे भाइयों ये भी याद कर लीजिएगा, कहाँ मिलता है तो भागलपुर में। कहाँ प्यारे भाई? भागलपुर में। आपको पता होगा भागलपुर के कहलगांव से लेकर, ध्यान रखिएगा, भागलपुर के कहलगांव से लेकर और कहाँ के पटना के फतुहा तक को गंगेटिक, फतुहा तक को गंगेटिक रिजर्व क्षेत्र माना जाता है। इसके साथ इससे प्रश्न आने के चांसेस ये भी है कि पूरा एशिया का सबसे बड़ा गंगा रिसर्च सेंटर जो है वो पटना यूनिवर्सिटी के प्रांगण में खुला है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। ये भी प्रश्न आपके पटना यूनिवर्सिटी और गंगेटिक डॉल्फिन से क्वेश्चन प्रश्न पूछा जा सकता है। थोड़ा सा इसको देख लेंगे, अच्छे से कर लेंगे, अन्यथा आपके टॉपिक के अकॉर्डिंग मैं पूरा डिटेल करा दूंगा आपके यूट्यूब पर। आगे अगला प्रश्न देखते हैं। उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस के दौरान बिहार में बकास्त आंदोलन किसके द्वारा आयोजित किया गया? सबको पता है स्वामी सहजानंद सरस्वती, जो बिहार प्रांतीय किसान सभा के स्थापित करने वाले उन्नीस सौ उनतीस में, ऑल इंडिया किसान सभा ए आई के एस का लखनऊ में स्थापना करने वाले उन्नीस सौ छत्तीस में। सबसे बड़ा नाम है किसका? सहजानंद सरस्वती का, यानी किसान आंदोलन। सोर्स क्या है? किसान आंदोलन। किसान आंदोलन से भी प्रश्न पूछा जाएगा। अगला प्रश्न, बिहार का वह रसोइया जिसने उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी की हत्या के प्रयास को विफल कर उनके भोजन में मिले जहर की उनकी उनकी जान बचाई थी। आधुनिक भारत का बिहार का इतिहास है और साथ में महात्मा गांधी उन्नीस सौ सत्तर से लेकर और महात्मा गांधी ने चाहे बिहार विद्यापीठ की स्थापना की हो या तमाम कार्य किए हों, उन सबसे प्रश्न पूछने की उम्मीद ज्यादा है, जिस हिसाब से सिक्सटी नाइन्थ bpsc के हायरार्की को, प्रश्नों की हायरार्की को आप देख रहे हैं। आइए और प्रश्नों को हम लोग देख लेते हैं। अगला, बक्सर की लड़ाई के बाद किस संधि पर हस्ताक्षर हुआ? सबको पता है ये कौन था, इलाहाबाद की संधि हुई थी सत्रह सौ पैंसठ में। इसमें दो संधियां हुई थी, ये भी आपको याद होगा। इलाहाबाद की संधि एक, इसमें मोहम्मद शाह कौन था भाई बताइए, दिल्ली का दिल्ली का बादशाह और किसके साथ, क्लाइव के साथ हुआ था। दूसरा कहां के, अवध के नवाब और क्लाइव के साथ हुआ था। तो दोनों को याद कर लीजिएगा, मामला बन जाएगा। चलिए आइए अगले, दोनों को याद नहीं कर लीजिएगा बल्कि बक्सर के युद्ध को अच्छे से पढ़ लीजिएगा सत्रह सौ चौसठ को। सत्रह सौ चौसठ के बाद, बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने अपना पैर बिहार में जमा लिया। बिहार, बंगाल, अवध, उड़ीसा, ये सब, झारखंड, ये सब उसका हो गया। तो इस मेजर सेक्शन से आपसे प्रश्न पूछने की उम्मीद ज्यादा है। आगे आइए अगला प्रश्न को देखते हैं। डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष पटना में अपना कारखाना लगाया था? सोलह सौ बत्तीस में, सबको पता है। तो एक बार बिहार में पटना में बने हुए सारे कंपनियों ने कब कब अपना फैक्ट्री लगाया, इससे प्रश्न पूछने की उम्मीद है, तो जरा इसको भी ध्यान रखिएगा। ये प्यारे भाइयों, ये पटना कॉलेज अब पटना कॉलेज है अब, जहां पे इन लोगों ने अपना फैक्ट्री बनाया था, ये भी ध्यान रखिएगा। मे भी इससे प्रश्न पूछने की उम्मीद ज्यादा है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
सन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के बिहार के नेताओं में महत्वपूर्ण योगदान रहा। बिहार केसरी के नाम से हम किसको जानते हैं सबको पता है, श्री कृष्ण बाबू, श्री बाबू भी इनको कहा जाता है, उनको बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। सोर्स किसका है? तो बिहार के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व एवं उनके उपाधियां, तो बिहार के महत्वपूर्ण व्यक्तियों से भी प्रश्न पूछा जाता है। प्यारे भाइयों, लगभग ये सारे प्रश्न जो मेजरली बार बार आते हैं। चंपारण आंदोलन के जन आंदोलन के बाद ये प्रश्न पूछा गया है चंपारण कृषि समिति से कि कृषि समिति चंपारण में बनाई गई थी, एग्रेरियन कमेटी भी महात्मा गांधी के प्रयासों ने बनाया था। 1917 में महात्मा गांधी ने अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत चंपारण से की थी और बिहार की भूमि ने ये उनकी इस पारी को क्या 200 गुना आगे बढ़ाया आप सब जानते ही हैं। तो चंपारण आंदोलन से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, इसको भी ध्यान रखेंगे। ये सोर्स के लिए मैंने बस छोटा सा वीडियो बनाया था कि कहां कहां से किन किन सोर्सों से आपके bpsc में प्रश्न पूछे जाते हैं BIHAR SPECIAL को लेकर। बहुत चिंता नहीं करना है कि एकदम हम पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं, नहीं, मेजरली किन किन जगहों से प्रश्न पूछा जाता है ये आपको जानने की बहुत जरूरी है। यदि आप इसको नहीं जानते हैं तो स्मार्ट स्टडी और एनालिटिक्स के तौर पर आप नहीं पढ़ पाएंगे। जो आप मोटे किताब तो पढ़ लेंगे लेकिन जहां से शायद एग्जाम में क्वेश्चन आता है उसको आप नहीं डील कर पाएंगे। इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो बेहतर लगा होगा। यदि वीडियो ये बेहतर लगेगा तो मैं बाकी ये सारे मेजर मेजर टॉपिक भी आपको पीछे दिख रहे होंगे। मैंने ग्यारह टॉपिक जो सिक्सटी नाइन में पूछे हैं उन सबको चुना है। पहला मगध साम्राज्य, दूसरा बिहार बंगाल, बिहार बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, इन सबसे कब कब अलग हुआ था, बिहार एक अलग प्रांत इसको। तीसरा नदियां, चौथा खनिज, पांचवा गंगेटिक क्षेत्र यानी भागलपुर, कहलगांव, ये सारे क्षेत्र को याद कर लीजिएगा। और साथ में गंगेटिक रिसर्च सेंटर जो एशिया का सबसे बड़ा बना है वो। चौथा बिहार का पठार। और उसके बाद आने वाला प्रश्न क्या है प्यारे भाई, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है ना, जैसे स्वामी सहजानंद सरस्वती हो गए, उसके अलावा बिहार के श्री के श्री बाबू हो गए, उसके अलावा महात्मा गांधी हो गए, उस जयप्रकाश बाबू हो गए, है ना, सच्चिदानंद सिन्हा हो गए, ये महत्वपूर्ण जेबी कृपालनी हो गए, इन सबसे प्रश्न, राम प्रसाद शुक्ल हो गए, इन सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है। तो जो मेजर मेजर लीडर हैं उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेना होगा। अगला बक्सर का युद्ध आप जानते होंगे सत्रह सौ चौसठ और सत्रह सौ पैंसठ बहुत ही महत्वपूर्ण भारतीय इतिहास में रहा है। तो बिहार में क्यों नहीं क्वेश्चन पूछेगा, BIHAR SPECIAL से जरूर पूछेगा। बिहार में, बिहार के पटना में कंपनियों का आगमन, कंपनियों ने कौन सी कंपनी, चाहे डच हो, ईस्ट हो, ईस्ट इंडिया हो, डेनिश हो, जितनी कंपनियों ने अपने फैक्ट्री बनाया उनका मंथ आपको याद होना चाहिए ताकि आपका क्वेश्चन ना छूटे। दसवां ग्यारहवां चंपारण आंदोलन। चंपारण आंदोलन गांधी जी और बिहार के आधुनिक इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो इनसे प्रश्न पूछा गया है। ये आपको मैंने डायरेक्शन बताने के लिए किस डायरेक्शन में पढ़ना चाहिए, इसके लिए मैंने इस वीडियो को बनाया था। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही शानदार लगा होगा, बेहतर लगा होगा, है ना। ये रात का ढाई बज रहा है, आपको दिख रहा हो ढाई बजे मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, बहुत सारा रिसर्च करने के बाद कि मेजरली आपको क्या क्या करना चाहिए। उम्मीद करते हैं बेहतर लगेगा ये वीडियो, और बेहतर लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और अपने बेहतर कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। धन्यवाद। और इसके बाद यदि BIHAR SPECIAL का मैंने बताया है, इकोनॉमिक्स का भी बना दूंगा, बिहार इकोनॉमिक्स का बना दूंगा, इसके इकोनॉमिक्स का बना दूंगा, current affairs का तो राहुल सर बनाएंगे ही, बनाए हुए हैं, current affairs का राहुल सर बनाए हुए हैं, उसके अलावा बाकी तमाम सब्जेक्टों का बना दूंगा यदि आपका कमेंट बेहतर रहा, आपको पसंद आया ये वीडियो तो ठीक है। और उसके साथ साथ आपका कमेंट बेहतर रहा तो इन सभी टॉपिकों पे मैं जितने ग्यारह टॉपिक है जिनसे मेजरली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, दो दो घंटा का एक वीडियो आपके यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। बाकी आज संडे है, यानी रविवार, आज शाम को BIHAR SPECIAL पूरा तरी BIHAR SPECIAL का आधुनिक भारत मत सॉरी आधुनिक इतिहास पूरा मैं पढ़ाने वाला हूं शाम को साढ़े सात बजे से। यदि बेहतर लगे तो आप जरूर उस सेशन में जुड़िएगा, बहुत ही शानदार जानदार जबरदस्त सेशन होने वाला है। सौ से सवा सौ क्वेश्चन और पूरा कॉन्सेप्ट वाइज सभी प्रश्नों का डिटेल करते हुए हम लोग शाम को साढ़े सात बजे बिहार के आधुनिक इतिहास को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। धन्यवाद, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खूब मन लगाकर पढ़ते रहिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।